अगर आपका भी C V C selection fail हो रहा है, अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हैं नहीं चल रहा है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसा टिप्स एंड ट्रिक्स देने जा रहा हूँ जिससे आपका C VC Selection कभी फेल नहीं होगा। दस मैच अगर खेलिएगा तो दस मैच में मान के चलते हैं एक आध बार कुछ भी हो सकता है, क्योंकि क्रिकेट है, कभी भी कुछ हो सकता है, लेकिन मान के चलिए आठ से नौ बार आपका बिल्कुल एग्जैक्ट सही निकलेगा। तो कैसे किस तरीका से हमें C VC का सिलेक्शन करना है सारा कुछ आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपने अगर हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए। हमारा Telegram चैनल Criclex है, Criclex जो यूट्यूब चैनल है वही नाम से है, आप जाके सर्च कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे सारा जितना भी मैच मैं खेलता हूँ उसका स्क्रीनशॉट, विनिंग स्क्रीनशॉट, बाकी जो भी वीडियो आता है उसका लिंक वगैरह सारा आपको इसी चैनल पे आपको देखने के लिए मिल जाता है Telegram चैनल पे। तो चलिए हम वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और सीधा सीधी चलते हैं Dream11 एप्लीकेशन में। तो Dream11 एप्लीकेशन में हम आ चुके हैं। अब यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर C VC का सिलेक्शन कैसे करना चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो रेंडमली हम किसी भी एक मैच को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इंडिया और जिम्बाब्वे का मैच होने वाला है, हम इसको सेलेक्ट कर ले रहे हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले हमें गौर क्या करना होगा, क्रिएट करना होगा अपना टीम, ठीक है। तो चलिए हम क्रिएट टीम पर क्लिक करते हैं। क्रिएट टीम पर जब हम क्लिक किए, अब यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, जिसमें से आपको यहाँ पे देखिए विकेट कीपर सेक्शन भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, बैट्समैन सेक्शन भी मिल जाएगा, ऑलराउंडर सेक्शन और बॉलर सेक्शन। तो चार सेक्शन यहाँ देखने के लिए मिलेगा। तो इसको हम देख लिए। अब यहाँ पे सबसे पहला बात है कि अगर हम किसी भी मैच को खेल रहे हैं तो उसमें पिच रिपोर्ट क्या है वो चीज़ हमें समझना होगा, उसके बारे में हमको जानकारी होना चाहिए। तो यहाँ पे जैसा कि सारा कुछ आपको देखने के लिए मिल जाता है, इस जगह पे देख सकते हैं पिच जो बैलेंस पिच है किसको सपोर्ट करता है वो सारा कुछ आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब यहाँ बैलेंस पिच हो गया तो समझ में आता है कि बैट्समैन और बॉलर दोनों को हेल्प मिलता है, तो उस हिसाब से हमें टीम क्रिएट करना होगा। तो चलिए हम टीम क्रिएट कर लेते हैं। तो जैसे कि रेंडमली हम अभी सेलेक्ट कर रहे हैं आपको सिर्फ बताने के लिए, ठीक है। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, लेकिन मैं मुझे सिर्फ इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन किस तरीका से होगा उसके बारे में आपको बताना है। तो हम रेंडमली आपको सेलेक्ट कर रहे हैं।
आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लीजिएगा जो आपको अच्छा लगे, बेहतरीन खिलाड़ी की चलेगा। तो ये हमने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए जो भी खिलाड़ी है, तो यानी कि ये सात चार का कॉम्बिनेशन हो गया। तो क्योंकि सात चार का कॉम्बिनेशन किस लिए हुआ तो ये समझ लेते हैं पहले। यहाँ पे देख सकते हैं जिम्बाब्वे कहीं ना कहीं इंडिया के अपेक्षा में बहुत ही कमज़ोर है, ठीक है। तो इंडिया में सब देख रहे हैं बहुत बेहतरीन खिलाड़ी है, तो वहीं जिम्बाब्वे में बहुत इंडिया का अपेक्षा बहुत कमज़ोर है। तो उसीलिए हमने सात चार का कॉम्बिनेशन यहाँ पे तैयार किया है, यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। अब ये हो गया। अब यहाँ पे आते हैं कि सात चार का कॉम्बिनेशन तैयार किए हैं तो ये हो गया आपको मतलब कमज़ोर प्लस वीक। मतलब आप टॉस जब होता है तो पहले आपको ये चीज़ गौर करना होगा कि आखिर जो हम टीम बना रहे हैं तो किसके अकॉर्डिंग बना रहे हैं। मान लीजिए बैटिंग पिच के अकॉर्डिंग बना रहे हैं, ठीक है, बैटिंग पिच है। उसके बाद मान के चलिए अगर बॉलिंग पिच है तो बॉलिंग पिच अगर रहेगा तो उसके अनुसार अलग बनेगा। अब यहाँ पर दो कंडीशन आ जाता है, तो पहला बैटिंग और दूसरा बॉलिंग। तो अगर बैटिंग रहेगा तो हमें बैट्समैन का अपने टीम में ज़्यादा प्रेफर करना होगा। अगर मान के चलिए बॉलिंग पिच है तो बॉलर्स को प्रेफर करना होगा। लेकिन बॉलिंग में भी आपको दो तरह का बॉलर मिलेगा, एक स्पिनर मिलेगा, ठीक है, स्पिन मिलेगा, उसके बाद आपको मिलेगा पेसर्स। तो पेसर्स आपको मिलेगा, तो दोनों में से अगर पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है पिच तो पेसर्स को आप अपने अकॉर्डिंग अपने टीम में ज़्यादा से ज़्यादा लीजिएगा। अगर स्पिनर्स को ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है तो स्पिनर्स को लीजिएगा। लेकिन आपको ये पता कैसे चलेगा कि ये पिच जो है पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है, तो उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो ला के दे दूंगा आपके लिए। अगर आपका ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आता है तो कि आखिर हम किस तरह पता करेंगे कि हमारा जो पिच है वो आखिर किसको ज़्यादा सपोर्ट करता है, हमें किसको ज़्यादा लेना होगा अपनी टीम में, ठीक है। तो उसके ऊपर अगर ज़्यादा कमेंट आए तो उस पर वीडियो बना दूंगा। तो चलिए हम सीधा सीधे आते हैं पॉइंट पे। तो हमें सीबीसी का सिलेक्शन करना है, तो यहाँ से नेक्स्ट का ऑप्शन लेते हैं। अब यहाँ पे हमें देखना होगा कि यहाँ पे देखिए Dream11 अगर खेलते हैं तो यहाँ पर सी और वीसी का ऑप्शन रहता है, तो दोनों को यहाँ पर हम चेक करते हैं। कैप्टन सी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं अभिषेक शर्मा जो कि ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं, इसीलिए लोगों ने क्या किया, इसको कैप्टन बनाया है। तो आप यहाँ पे बेझिझक क्या कर सकते हैं कि इसमें जि, जिससे आपको ज़्यादा रिस्क भी ना हो और मैच अगर आप दो मेंबर या तीन मेंबर खेल रहे हैं तो उसको आप इजीली वे में जीत सकें। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, कैप्टन आपको सेम रखना होगा, ठीक है, क्योंकि कैप्टन आपके अपोनेंट के पास में ही सेम रहेंगे आप वहाँ पे आपको वाइस कैप्टन सी जो होता है उसको सिर्फ अपने अकॉर्डिंग लेना होगा। जो आपको लगे कि नहीं ये बैट्समैन या ये बॉलर ये ऑलराउंडर चलने वाला है तो उसको आप अपने टीम में ले सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे देख लीजिए कि अगर मान के चलिए इसको अभिषेक शर्मा को हमने कैप्टन बना दिया है तो वाइस कैप्टन का अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका सिकंदर रजा का ऑप्शन दिया गया है वाइस कैप्टन में। लेकिन आपको लगता है कि नहीं इससे बेटर हमारे लिए शुभमन गिल रहेगा, तो आप शुभमन गिल के साथ वाइस कैप्टन जाइए। कोई ज़रूरी नहीं कि सिकंदर रजा के साथ जाइए। आपको लग रहा है कि नहीं गायकवाड़ के साथ जाना चाहिए, गायकवाड़ के साथ जाइए। एक ही रिस्क आपको लेना है, टीम आपको कॉमन ही बनाना है, कोई डिफरेंशियल पिक नहीं लेना है, ठीक है। क्योंकि डिफरेंशियल पिक आपको वहाँ पे लेना होता है जहाँ पे मिनी जीएल या मेगा जीएल खेला जाता है। ये दो मेंबर तीन मेंबर आपको ज़्यादा रिस्क लेने का ज़रूरत नहीं है, आप एक रिस्क भी लीजिएगा तो आप अच्छा विन कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिंपली ये चीज़ समझ लेना है कि कैप्टन आपको सेम रखना है, वाइस कैप्टनसी आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। आपको लगे कि नहीं शुभमन गिल अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है आज का मैच में, तो आप इनको लीजिए बेझिझक। क्योंकि देखिए और आपको कुछ हिंट दे देते हैं, ऐसे आपको लगेगा कि सही बोल रहे हैं या गलत। तो यहाँ पे देख सकते हैं शुभमन गिल का सिलेक्शन परसेंटेज कितना है, लगभग तेरह परसेंट, ऋतुराज गायकवाड़ का लगभग चौदह परसेंट, और इसका आप जो देख रहे हैं आ, सिकंदर रजा का करीब पंद्रह परसेंट, ठीक है। तो बारह परसेंट तेरह परसेंट कम नहीं होता है। अगर सपोज कीजिए कि सिकंदर रजा को सबने कैप इसको वाइस कैप्टन या कैप्टन बनाया हुआ है, आप यहाँ पे शुभमन गिल को बनाते हैं और सिकंदर रजा अगर फ्लॉप कर जाता है तो कहीं ना कहीं आप वन साइडेड विन कर जाइएगा। तो बहुत ही चांस होता है कि आप अगर कुछ अलग करते हैं तो उससे आपका टीम एक यूनिक टीम बन के आता है। लोग ज़्यादातर क्या करेंगे, कॉमन टीम के साथ ही जाते हैं, कॉमन प्लेयर्स के साथ ही जाते हैं, ठीक है। तो आपको वो चीज़ नहीं करना है, आपको सीवीसी में सिर्फ वीसी पे आपको रिस्क लेना है। या आपको लग रहा है कि नहीं सब लोग अगर अभिषेक शर्मा के साथ जा रहे हैं तो मुझे सिकंदर रजा के साथ जाना चाहिए क्योंकि इनसे अभिषेक शर्मा से ज़्यादा सिकंदर रजा पॉइंट देगा, तो आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादा रिस्क अगर आपको नहीं लेना है तो आप कर सकते हैं कि कैप्टन आप सेम चले जाइए, पूरा टीम सेम चले जाइए, वाइस कैप्टनशिप आप अपने रिस्क पे बना लीजिए, ठीक है। आप वन साइडेड विन करोगे और मेरा दावा है कि अच्छा खासा आप विन करोगे, ठीक है। अगर आप इस ट्रिक से आप टीम बनाते हो, अच्छा खासा विन करते हो, तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा कि आप सही बताए थे या नहीं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।